हेलो दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि इस लेक्चर में मैं load Equalisation के derivation करूंगा। तो आज हम पढ़ेंगे derivation of load equalisation. हम इसके आज derivation के बारे में पढ़ेंगे। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कुछ इक्वेशंस के बारे में बताई थी, जैसे कि ये एक इक्वेशन थी omega is equals to omega naught minus omega naught minus omega r divided by T r into T. ये मैंने जैसे लोड टॉर्क की जो टॉर्क और स्पीड के बीच में कई सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं, मैंने लीनियर केस को अभी कंसिडर किया है, इसलिए इस तरह की इक्वेशन आ रही है। अब इसको मैंने बताया था लास्ट लेक्चर में, आप रेफर कर सकते हो इसके लिए। इसको डेरिवेटिव लेंगे इसका आप टाइम के रिस्पेक्ट में और इसको जे से मल्टीप्लाई, जे यानी MomentOfInertia से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसमें टर्म्स को बता देता हूँ फिर से। ये आपकी नो लोड स्पीड है, ये आपकी रेटेड स्पीड है और ये आपका रेटेड टार्क है, ठीक है। चलिए अब इसको डेरिवेटिव लेते हैं टाइम के रेस्पेक्ट में। टाइम के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव लिया तो ये कांस्टेंट है, ये जीरो हो गया। ये भी एक पूरा टर्म कांस्टेंट है क्योंकि नो लोड स्पीड बदलेगी नहीं, रेटेड स्पीड और रेटेड टॉर्क भी नहीं बदलेगा, तो ये भी एक आपका कांस्टेंट है, तो ये भी ऐसा का ऐसा ही रहेगा, minus omega r divided by T r into d t over T. ये आपका इक्वेशन बनेगा। अब इसमें हमने क्या किया, जे से मल्टीप्लाई कर दिया RHS में भी और LHS में भी। अगर जे से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, J into d omega over d t is equals to minus J omega naught minus omega r, omega naught minus omega r divided by T r into d t over d t. ये इक्वेशन बन गया। ये हमारा एक पहला इक्वेशन है। और यहाँ पे इस टर्म को याद रखिएगा दोस्तों, इस टर्म का आगे हम यूज करेंगे। तो आप जानते हैं कि डायनेमिक्स की जो फंडामेंटल इक्वेशन है उसके हिसाब से T minus T L is equals to J into d omega over d t होता है। अब ये कैसे, मोटर का जो ड्राइविंग टॉर्क है, मोटर का जो ड्राइविंग टॉर्क है माइनस लोड टॉर्क, जो कि लोड टॉर्क इसके अपोजिट में लग रहा है, उन दोनों का जो नेट में बैलेंस है या नेट, उन दोनों का नेट जो बचेगा वो इसको एक्सेलरेशन देगा, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि कौन सा फोर्स ज़्यादा है। अगर मोटर का ड्राइविंग टॉर्क ज़्यादा है तो एक्सेलरेशन मिलेगा, मोटर का अगर लोड टॉर्क ज़्यादा है अगर तो आपको डी एक्सेलरेशन मिलेगा। तो इस इन दोनों इक्वेशन से अगर आप देखें तो इस इक्वेशन में, सॉरी अभी मैं एक इसमें करेक्शन कर दूं, जैसा कि मैंने पिछली बार भी बताया था, इसको हम इस पूरे कांस्टेंट को, जो ये पूरा कांस्टेंट है ये यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको हम TM मानते हैं, ठीक है। लास्ट लेक्चर में भी मैंने इस बात को डिस्कस किया था। तो ये इससे हमारा जो ये इक्वेशन है ये इक्वेशन है वो सिंप्लीफाई होके हो जाता है J into d omega over d t is equals to minus of T m into d t over, sorry minus को बाहर रखते हैं, ठीक है। तो ये इक्वेशन को ध्यान देते हैं। अब इस इक्वेशन की वैल्यू जो J d omega over d t की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देते हैं। ये जो आपकी डायनेमिक्स की इक्वेशन है उसमें से इस इक्वेशन की वैल्यू इस डायनेमिक्स की इक्वेशन में पुट कर देते हैं। तो जैसे हम डायनेमिक्स की इक्वेशन में वैल्यू पुट करते हैं, ये जो हमारे सामने वैल्यू निकल के आती है वो होती है T minus T L is equals to, अब J d omega over d t की जगह ये minus T m d t over d time हो जाएगा। तो यहाँ पे इक्वेशन अब क्या बनेगी दोस्तों, minus T m d t over d time. यहाँ तक समझ में आ गया दोस्तों। अब मैंने क्या किया कि अब ये फर्स्ट ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन है जो कि वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म जो होता है इंटीग्रेशन का उससे सॉल्व हो सकती है। अगर आप नहीं भी जानते हो तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। सारे टी के टर्म यानी टॉर्क के टर्म को एक तरफ ले लीजिए और टाइम के टर्म को एक तरफ ले लीजिए। तो टॉर्क के टर्म को आप एक तरफ लेंगे तो d t over T minus T L, इस पूरे टर्म को यहाँ पे डिवाइड किया, इधर ले जाके नीचे जाएगा, ये मल्टीप्लिकेशन डिवीजन जाएगा, और इधर क्या बचेगा -1 बाई टी एम, क्योंकि टी एम इधर आया है और डी टी ऊपर गया है। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये इक्वेशन अनफोल्ड होता है। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करना है, इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हमें इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो इंटीग्रेशन किया इसका d t over T minus T L is equals to -1 by T m into d t. अब या तो हम एक इस इंटीग्रेशन के लिमिट को सेट करते हैं, नहीं तो एक हमारे इंटीग्रेशन में कांस्टेंट आएगा जिसकी वैल्यू हमें बाद में फाइंड करनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे इंटीग्रेशन की लिमिट को सेट करके चलता हूँ। इंटीग्रेशन की लिमिट को मैं सेट करके चलूँगा। तो इसके लिए मैंने डेरिवेटिव लिया, इस इक्वेशन का डेरिवेटिव लिया मैंने t minus T L, इसका डेरिवेटिव लिया टी डैश टू टी, ठीक है। टी डैश टू टी क्यों लिया, टी डैश वो वैल्यू होती है जैसे ही लोड, जैसे मान लीजिए कि अगर हम मैक्सिमम टॉर्क कैलकुलेट करने वाले हैं तो टी डैश जैसे ही मैक्सिमम टॉर्क लगने वाला होता है उसके पहले का टॉर्क होता है। अगर हम मिनिमम कैलकुलेट करने वाले हैं तो जैसे ही मिनिमम टॉर्क लगने वाला होता है उसके पहले का टॉर्क होता है, ठीक है। तो अब टी डैश तो हमको पता है कि 0 is equal, जैसे ही इवेंट शुरू होने वाला है उस केस में जो टॉर्क की वैल्यू होगी टी डैश होगी, ठीक है। जस्ट इवेंट शुरू होने के, जो कि इवेंट किसका है, हैवी टॉर्क का इवेंट है या लो मिनिमम टॉर्क का इवेंट है, उसके पहले इसकी वैल्यू कितनी होगी, टी डैश। और एक जनरल टर्म हम टॉर्क का निकालना चाह रहे हैं और उसके लिए हमने टाइम डेरिवेटिव में टी रख दिया है। अब इस इक्वेशन को इस इक्वेशन का जब हम इंटीग्रेशन करते हैं तो इंटीग्रेशन इसका निकल के आता है log of t minus T L, ठीक है। और ये इसका इंटीग्रेशन कैसे जाएगा, टी डैश लोअर लिमिट और अपर लिमिट। उसके बाद इस तरफ क्या आएगा, -1 बाई टी एम, चूँकि इसका इंटीग्रेशन 0 से t, sorry -1 by T m into T, ठीक है। अब इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करते हैं। तो इस इंटीग्रेशन में पहले टी की वैल्यू पुट करेंगे, तो एक्सपेंड करने पे log of t minus T L minus log of T dash minus T L, T dash minus T L is equals to 1 by T m into T, ठीक है दोस्तों। अब जैसा कि आप जानते हैं लॉगरिथमिक की एक प्रॉपर्टी होती है, log of m minus log of n, अगर दोनों का बेस सेम हो तो ये क्या हो जाता है, log of m by n। ये प्रॉपर्टी है लॉगरिथमिक की, उसका मैं यहाँ पे यूज करूँगा। तो उस प्रॉपर्टी का यूज करते ही क्या हो जाएगा, log of t minus T L divided by T dash minus T L, ये कर लिया -1 by T m into T. तो ये हमारा वैल्यू, ये हमारा जैसे एक वैल्यू, ये हमारे इस तरह से अनफोल्ड फोल्ड होके है, लेकिन हमें टी निकालना है यहाँ पे, सबसे ज़्यादा ज़रूरत हमें टी निकालने की है। तो टी निकालने के लिए फिर हमने क्या किया, लॉगरिथमिक को एक्सपोनेंशियल में चेंज कर लिया, लॉगरिथमिक को एक्सपोनेंशियल में चेंज कर लिया। अब वो कैसे चेंज होगा, जैसे log of a to the power x is equals to n है, ठीक है, log of a to the power x is equals to n है, तो इसका लॉगरिथमिक होता, इसको अगर मैं एक्सपोनेंशियल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहूँ तो ये कुछ तरह से निकल के a to the power n is equals to x, इस तरीके से ये निकल के आएगा। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से कुछ निकल के देख लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं कि सब कुछ सही है। E to the power minus T m is equals to, बिल्कुल ठीक है। तो इसी फॉर्मूला का यूज मैं यहाँ पे करूँगा। अगर मैं इस फॉर्मूले का यूज करता हूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा इक्वेशन निकल कर t minus T L divided by T dash minus T L is equals to e to the power minus T over T L. ठीक है दोस्तों, अब हमारा इक्वेशन निकल के आया T minus T L is equals to divided by T dash minus TL is equals to e to the power minus T by Tm। अब यहाँ से मुझे T की वैल्यू निकालनी है, T की वैल्यू निकालनी है, मल्टीप्लाई कर दिया इस तरफ, तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो T की वैल्यू, अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो T की वैल्यू आएगी TL plus T dash minus TL into e to the power minus T by Tm। अब TL TL को साथ में ले लिया, यहाँ भी TL यहाँ भी, तो ये वैल्यू कुछ इस तरह हो जाती है 1 minus e to the power minus T over Tm into TL plus T dash into e to the power minus T by Tm। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारी टॉर्क की इक्वेशन बनती है, ये हमारी टॉर्क की क्या बनती है, इक्वेशन बनती है। अब हमें टी मैक्स अगर कैलकुलेट करना है तो टी मैक्स के लिए हम इस फार्मूले को एनालाइज करते हैं। टी मैक्स यानी मैक्सिमम टॉर्क, जैसा कि बताया कि ये पीरियोडिक टॉर्क के लिए load Equalisation करते हैं तो मैक्सिमम टॉर्क के केस में निकालेंगे। तो मैक्सिमम टॉर्क कब आएगा, 1 माइनस कैसे निकलेगा, minus e to the power minus TH। मान लेता हूँ कि TH time के लिए मैक्सिमम टॉर्क ऑपरेट हुआ, divided by TM into TL TLH, यानी जो सबसे हैवी लोड हुआ, हाई लोड हुआ, TLH, ठीक है। और इसके बाद टी डैश के जगह जो हो जाएगा, जैसा मैंने बताया था टी डैश क्या है कि जो इवेंट स्टार्ट होने वाला उससे जस्ट पहले का टॉर्क। तो हम अभी पीरियोडिक टॉर्क या हाई या लो टॉर्क की बात करें तो उस केस में हमारा टॉर्क क्या होगा, टी मिनिमम, कि जस्ट जैसे अभी हमारा जो इवेंट है वो मैक्सिमम लोड निकालने का है तो उससे जस्ट पहले का टॉर्क जो होगा वो मिनिमम टॉर्क होगा, e to the power minus TH into divided by TM। अब यहाँ से हमें क्या करना है, यहाँ से हमें TH upon TM, इस इक्वेशन से हमें TH upon TM की वैल्यू को निकालनी है, माइनस TH upon TM की वैल्यू को। तो देखिए अब TH upon TM की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, पहले एक्सपोनेंशियल टर्म को एक साथ ले आते हैं। एक्सपोनेंशियल टर्म को एक साथ ले आएंगे तो क्या बचेगा, T max minus TLH, T max minus TLH divided by T min minus TLH, TLH बचेगा। और यहाँ पे बचेगा आपका टी में टी यहाँ पे आपका बचेगा e to the power minus T H divided by T M, ठीक है। लॉगरिथमिक ले लेंगे दोनों तरफ, दोनों तरफ अगर आप लॉग ले लेंगे तो यहाँ पे minus T H divided by T M की जो वैल्यू आएगी वो आएगी log of T max minus T L H divided by T min minus T L H, ठीक है। ये हमारी वैल्यू निकल के आएगी। अब इसके बाद हम इतना करने के बाद हम क्या करते हैं कि हम सारा ये जो कैलकुलेशन कर रहे हैं ये हम कैलकुलेशन कर रहे हैं इस टी एम को निकालने के लिए, जैसा कि मैं पहले लेक्चर में बता चुका था। तो यहाँ से जो टी एम की वैल्यू निकल के आती है, टी एम की वैल्यू निकल के आती है T H divided by log of T min minus T L H divided by T max minus T L H, ये टी एम की वैल्यू निकल के आती है। अच्छा, टी एम की वैल्यू कैसे निकाली, इसको इस इक्वेशन को उल्टा कर दिया और माइनस साइन से एक और प्रॉपर्टी लॉग की होती है कि अगर <clears throat> log की एक और प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर माइनस ऑफ लॉग, अगर माइनस को इधर उधर दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया तो minus of log m by n is equals to log n by m। इस प्रॉपर्टी का यूज हुआ है यहाँ, लॉगरिथमिक की इस प्रॉपर्टी का यूज हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके बाद ये क्या हुआ, इस तरीके से कुछ अनफोल्ड होके आता है। अब हम इतना सारा जो कैलकुलेशन कर रहे हैं वो हम कैलकुलेशन कर रहे हैं कि हमें कितने MomentOfInertia का FlyWheel ऐड करना है। तो अब वो कैसे निकलेगा, तो हम जानते हैं कि टीएम जो है, TM is equals to J into omega naught minus omega R into T R, इसके बराबर है। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, टीएम की वैल्यू। अब हमें निकालना क्या है, जे। हमें टीएम की वैल्यू इस इक्वेशन से मिल गई, हमें निकालना क्या है, जे, और ये सारी वैल्यू हमारे लिए पता है। तो अगर हम यहीं से बोलें कि जे क्या होगा, तो जे हो जाएगा, अगर आप देखें तो यहाँ से जे क्या हो जाएगा, जे हो जाएगा T R omega naught minus omega R into T M। अब टी एम की वैल्यू क्या है, टी एम की वैल्यू है T H log T min।